नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Assam के अंदर कुछ Sleeper Cells को यहाँ पे बस्ट किया गया है। ये Sleeper Cells al Qaeda के बिहाफ पे इंडिया में एक्टिव थे। सबसे पहले तो समझने वाली बात है ये Sleeper Cells होते क्या है। तो ओवरऑल इनके बारे में आपने हमारी बॉलीवुड की मूवी में सुन ही लिया होगा। कुछ साल पहले अक्षय कुमार की एक मूवी आई थी हॉलीडे, उसमें Sleeper Cells दिखाए गए थे। अभी रिसेंटली एक बकवास सी मूवी आई थी, मुझे तो खैर बकवास लगी, हो सकता है कुछ लोगों को अच्छी लगी हो, सूर्यवंशी सुपर डुपर हिट गई थी। तो इसमें भी Sleeper Cells का कंटे-, ये मतलब कॉन्टेक्स्ट दिखाया गया। Sleeper Cells मतलब कुछ ऐसे इंडिविजुअल्स जो कि देश के बाहर बेस्ड टेरर ऑर्गेनाइजेशंस के साथ एफिलिएटेड है और इंडिया के अंदर वो एक आम आदमी की तरह, एक आम नागरिक की तरह क्राउड में जेल करके रह रहे हैं। और जब उनको उनके टेरर कैंप की तरफ से कॉल आएगी, वो एकदम से बाहर निकल के टेररिस्ट अटैक कर सकते हैं, कोई अनवांटेड सोशल अनरेस्ट कॉज कर सकते हैं। ऐसे लोगों को बोला जाता है Sleeper Cells. ये डेंजरस इसलिए होते हैं क्योंकि आम आदमियों को, देश की जनता को, पुलिस को, आर्मी को पता नहीं होता है कि इस प्रकार का कोई इंडिविजुअल है जो कि बहुत हद तक एंटी इंडिया है, वो एक नॉर्मल सिटीजन बन के रह रहा है, बट समय आने पे काफी वायलेंस कॉज कर सकता है। अब इस प्रकार के Sleeper Cells को एक्टिवेट करने की कोशिश करता है पाकिस्तान इंडिया के अंदर। अब यहां पे ये जो अलकायदा ग्रुप है, अलकायदा ग्रुप से एफिलिएटेड अंसरुल्लाह बांग्ला टीम, ठीक है ना, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसको बैन करके रखा गया है, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इसके बिहाफ पे कुछ Sleeper Cells एक्टिवेट किए गए हैं Assam के अंदर, ऐसी इनिशियल रिपोर्ट निकल के आ रही है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की तरफ से। और लगभग 5 मार्च 2022 को कुछ मेंबर्स इस Sleeper Cells के पकड़े गए, जिसमें से एक मेंबर है सैफुल इस्लाम, इसका दूसरा नाम है हारून रशीद। ये बांग्लादेशी इंडिविजुअल है जो कि 2019 में अलकायदा के बिहाफ पे इंडिया के अंदर आया और Assam में बारपेटा नाम की जगह पे अपना बेस बना के ये और रेडिकलाइज्ड मुस्लिम यूथ्स को recruit करके अपने you know organisation की फॉलोअरशिप बढ़ा रहा था, Sleeper Cells एक्टिव कर रहा था कि एक अप्रोप्रिएट टाइम पे टेररिस्ट अटैक किया जाएगा। ऐसा कहा जा रहा है कि अभी बहुत से ऐसे Sleeper Cells Assam के अंदर एक्टिव हैं, हो सकता है आगे आने वाले समय में इनको बस्ट किया जाए। जो 5 लोग अभी के लिए पकड़े गए उसमें एक तो सैफुल इस्लाम है और बाकी 4 लोग वो हैं जिनको रेडिकलाइज किया था सैफुल इस्लाम में। ये रेडिकलाइजेशन देखिए, Assam में जो वेल सेटल्ड इंडियन मुस्लिम्स हैं वो इन रेडिकलाइजेशन के आइडिया से अफेक्ट नहीं होते। ये किसका बोलना है? ये बोलना है भास्कर ज्योति महंता का, जो कि सीनियर आईपीएस ऑफिसर है Assam के। लेकिन वो इंडिविजुअल्स जो कि आप कह लो इलीगल माइग्रेशन के थ्रू Assam से इंडिया के अंदर, सॉरी ये बांग्लादेश से इंडिया के अंदर एंट्री मारी है या नेपाल से एंट्री मारी है, मैं आपको बता दूं Assam में नेपाल से भी आ रखे हैं इलीगल माइग्रेशन करके लोग और बांग्लादेश से भी आ रखे हैं, और दोनों धर्म के हैं, हिंदू मुस्लिम दोनों धर्म के, ऐसा नहीं सिर्फ मुस्लिम आ रखे हैं, हिंदू मुस्लिम दोनों हैं। लेकिन ओवरऑल आप देखिए कि कुछ मुस्लिम यूथ्स जो कि कहीं ना कहीं एक्सट्रीम आइडियोलॉजी से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और चूंकि वो इंडिया में आ गए हैं तो उनको प्रॉपर सिटीजनशिप का ठप्पा मिला नहीं है, ओवरऑल उनको गवर्नमेंटल बेनिफिट्स नहीं मिलते, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज ज्यादा है नहीं, पढ़ाई लिखाई की कमी है, तो रेडिकल आइडिया से वो जल्दी इन्फ्लुएंस हो जाते हैं।
और ऐसे ही लोगों को रिक्रूटमेंट के लिए ट्राई करते हैं ये सैफुल इस्लाम जैसे लोग जो कि अलकायदा के बिहाफ पे इंडिया के अंदर आके ऑपरेट कर रहे हैं। मैं आपको बता दूं 2014 में अलकायदा का जो इस समय का चीफ है अयमान अल जवाहरी, 2014 में इसने एक वीडियो के थ्रू बताया था कि हम al Qaeda in the Indian subcontinent open कर रहे हैं, मतलब AQIS, al Qaeda की इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो ब्रांच होगी। और ये जो ब्रांच है वो कितनी कंट्रीज को कवर करती है, तो इंडिया को कवर करती है, पाकिस्तान को कवर करती है, बांग्लादेश को कवर करती है, म्यांमार को कवर करती है। मतलब इन इलाकों में जो अलकायदा का मेन ब्रांच होगी वो होगी AQIS, और AQIS के साथ ही एसोसिएटेड बताई जा रही है अंसरुल्लाह बांग्ला टीम। यहाँ पे एक मेजर स्केल पे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के द्वारा कॉम्बिंग की जा रही है, इन Sleeper Cells को ट्रैक करने की कोशिश की जा रही है। कौन-कौन से यंग मैन हैं जो कि सैफुल इस्लाम की बातों में आके रेडिकलाइज हो गए हैं, Sleeper Cells में कन्वर्ट हो गए, इनको यहाँ पे ट्रैक करने की कोशिश की जा रही है। शुरुआत में तो Assam पुलिस ने ओवरऑल अपने आप को इस केस में इन्वॉल्व किया था, लेकिन बाद में ये केस चूंकि ये नेशनल सिक्योरिटी से इन्वॉल्व है, टेररिज्म से इन्वॉल्व है, तो ये केस नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को ट्रांसफर कर दिया गया, चूंकि यहाँ पे क्रॉस बॉर्डर लिंकेजेस को चेक करना है, इंटरनेशनल रेमिफिकेशन को चेक करना है। तो NIA is the most potent body to act in this thing. हालांकि एनआईए को बैक एंड से Assam पुलिस का सपोर्ट मिलता है। जो अभी पांच सस्पेक्ट्स पकड़े गए उनके ऊपर अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट लगाया गया, उनसे पता करने की कोशिश की जा रही है कि और कहां कहां पे रिक्रूटमेंट हुए। लगभग सितंबर 2020 में इसी अलकायदा के एफिलिएटेड ग्रुप के 10 और सस्पेक्ट्स को पकड़ा गया था और उस समय पे इंफॉर्मेशन ये निकाली गई थी कि शायद ये वेस्ट बंगाल, दिल्ली और केरला में कुछ टेरर एक्टिविटीज करने वाले हैं। बहुत सी ऐसी, मैं बता दूं, जो हमारी ये सीक्रेट एजेंसीज है ना, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हो गई, रिसर्च एनालिसिस विंग हो गई, ये बहुत आप कह लो इस प्रकार से काम करते हैं दोस्तों कि पता नहीं चल पाता इनकी बहादुरी के बारे में देश की जनता को। आपने मूवीज में भी इस चीज को देखा होगा, जैसे फॉर एग्जांपल सीआईएसएफ का जवान है, सीआरपीएफ का जवान है, हमारे आर्मी के जवान है, ये बॉर्डर पे लड़ रहे हैं, जब ये शहीद होते हैं ना, इनको शहादत मिलती है, लोग इनको मानते हैं, हम इनको श्रद्धांजलि देते हैं, कहीं ना कहीं उस दुनिया को छोड़ के चले जाते हैं, लेकिन उनका नाम अमर हो जाता है और हर इंडियन उनको इंडेप्टेड है। लेकिन ऐसे बहुत से बहादुर ऑफिसर्स होंगे जो एनआईए जैसे ग्रुपिंग्स में काम कर रहे होंगे, वो भी यहाँ पे शहीद हो जाते होंगे, लेकिन उनके बारे में पता नहीं चल पा रहा होता है। वो भी उतने ही खतरनाक तरीके से देश की सिक्योरिटी को बचाने के लिए काम कर रहे हैं। एनआईए एक प्रीमियर इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है इंडिया की, बहुत स्ट्रांग है। एनआईए 2008 के थ्रू बनाई गई थी। Sovereignty, security, integrity of India को प्रोटेक्ट करती है, सिक्योरिटी ऑफ स्टेट को, फ्रेंडली रिलेशन फॉरेन स्टेट्स को। एटॉमिक और न्यूक्लियर फैसिलिटीज के अगेंस्ट कोई अटैक प्लान हो रहा है, इंडिया की सोवरेनिटी के अगेंस्ट कोई अटैक प्लान हो रहा है, करेंसी में अगर कोई फॉरफिटिंग हो रही है, इंटरनेशनल ट्रीटीज एग्रीमेंट्स के इंप्लीमेंटेशन में अगर कहीं से कोई रोड़ा निकल के आ रहा है, टेरर को रोकना है इंडिया के अंदर, counter terrorism law enforcement agency में सबसे ऊपर एनआईए है। पहले नाम आता था यहाँ पे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का, लेकिन अभी के लिए जो एनआईए का एम्बिट है वो काफी ज्यादा हो गया है। और सबसे खास बात यहां पे यह है कि जब सैफुल इस्लाम को एबीटी के बिहाफ पे इंडिया के अंदर भेजा गया रिक्रूटमेंट करने के लिए, तो इनको पैसा प्रॉपर तरीके से फंड करके मिलता था और इस पैसे के थ्रू यहाँ पे ग्राउंड लेवल पर रिक्रूटमेंट होता था। वो लोग जो कि कहीं ना कहीं थोड़े बहुत एक्सट्रीम आइडियाज से रेडिकलाइज्ड हैं और उनके पास पैसों की कमी है, तो उनकी फैमिली मेंबर्स को उनको थोड़ी बहुत मदद कर देना, उनको उस समय पर recruit कर लेना, उल्टी सीधी दिमाग में उनकी गंदगी भर के उनसे टेररिस्ट अटैक करवाना, ये सिंपल इनका यहाँ पे प्लान है। इसीलिए अगर आप देखो तो रिसेंटली जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अमेंडमेंट है ये बहुत जरूरी है। सरकार का ये बोलना है कि जब देश के बाहर से पैसा इंडिया के अंदर आता है तो देश की सरकार को पता होना चाहिए कि वो पैसा किस लिए यूज हुआ। इसलिए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट में प्रॉपर अमेंडमेंट्स किए गए। बोला कि जो भी एनजीओ पैसा मंगा रही है वो एक सेंट्रलाइज्ड एसबीआई की ब्रांच दिल्ली में मंगवाई गई, उसके बाद वो पैसों को किसी एनजीओ के लोकल अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा, खर्च किया जाएगा। क्योंकि पहले एक बड़े एनजीओ के पास आता था, उसने कई इंटरमीडिएट्स को बांटा, इन इंटरमीडिएट्स ने नीचे के छोटे एनजीओ को बांटा, पैसे की प्रॉपर ट्रेल नहीं मिल पाती थी। और सरकार और आईबी की रिपोर्ट्स ने बहुत बार ऐसा बताया है कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के थ्रू जो पैसा इंडिया के अंदर आता है कई बार उसको टेररिस्ट एक्टिविटीज के लिए इस्तेमाल भी किया जाता है। इसलिए एफसीआरए में सरकार ने अप्रोप्रिएट अमेंडमेंट्स किए हैं। और रिसेंटली कल की करंट अफेयर्स में मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट ने उन अमेंडमेंट को वैलिड माना है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखो तो ये न्यूज इंडिया के लिए अच्छी नहीं है। देखिए, हमें यह पता है कि पाकिस्तान लंबे समय से टेररिस्ट को इन्फिल्ट्रेट करता है ओवरऑल कश्मीर के बॉर्डर को इस्तेमाल करके। अभी जो बांग्लादेश आसाम का बॉर्डर है धुबरी के आसपास का, वहाँ से भी इस प्रकार का इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है। ये इंडिया के लिए प्रॉब्लमेटिक थिंग है। देखिए, बांग्ला, बांग्लादेश के अंदर जो सरकार है ओवरऑल शेख हसीना की, वो कहीं ना कहीं प्रो इंडिया है, but anti social elements Bangladesh के अंदर भी है, पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड एलिमेंट्स बांग्लादेश के अंदर भी है, टेरर ग्रुप्स वहाँ से भी ऑपरेट करते हैं जिसके थ्रू इन्फिल्ट्रेशन इंडिया के अंदर किया जाता है। तो इसको इंडिया को काउंटर करने की जरूरत है। अभी रिसेंटली ये बताया गया कि आसाम में धुबरी नाम की जगह पे बहुत सारे फेक इंडियन करेंसी के नोट्स पाए गए, वो भी इन टेरर ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा सर्कुलेट किए जा रहे थे। तो ये कॉन्स्पिरेसी है ओवरऑल देश के अंदर इंस्टेबिलिटी फैलाने की, टेररिस्ट अटैक को प्लांट करने की। And hats off to our investigation agencies जो कि कहीं ना कहीं इन अटैक्स को रोक रही है। देश की सिक्योरिटी सोवरेनिटी को बचाने के लिए यही ऑफिसर्स हैं जो कि ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं। हमारे पॉलिटिशियंस बस उनको पूरा सपोर्ट दे दे, बैक एंड पे उनको रिसोर्सेज अवेलेबल करवा दे, यही एक बहुत बड़ी बात है। तो एक छोटी सी न्यूज थी जो कि मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस की और ये सुबह की करंट अफेयर्स में छूट गई थी, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे कंप्लीट कर दिया। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, Telegram Group ज्वाइन कर लो, दोनों ही चीजों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Have a great day friends, good bye.